हेलो दियर स्टुडेंट्स, वेल्कम टुए एटीपी स्टार लणिंग प्लाटफॉर्म गाइस कैसे हो आप सब, I hope all of you are doing really well आप सब आप सब के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टन्ट है, देखिए जेएमेंज जेन्वरी एटेंप्ट बहुत ही करीब आ रहा है और मैं जानता हूँ याँ दिल की धड़कने सभी की बढ़ती है anxiety सभी को होती है डर सभी को लगता है गला सभी का सुखता है तो guys बात है ऐसी कि इस समय पे डर लगना अगर थोड़ा बहुत आपको लग रहा है थोड़ा जादा भी लग रहा है that is obvious, that is okay याँ आप एक normal aspirant है, normal human being है सभी के साथ ऐसा होता है लेकिन, लेकिन, आपने से मैं बता रहा हूँ दो category के students है एक category के students वो है जिनकी तयारी अल्रड़ी बहुत अच्छी हो चुकी है slavus almost complete हो चुका है now they are revising properly उन students के लिए वीडियो नहीं है second category, जो major category है जो मैं जानता हूँ उनका slavus अभी भी काफी pending है मैं मानता हूँ, हो सकता है अभी भी slavus pending है, ऐसा लग रहा है, चीजे भूल रही है और ऐसा लगता है कि शायद हो सकता है JMAs January में मैं उतना अच्छा नहीं कर पाऊंगा ऐसा हो रहा होगा, शायद आप में से काफी के साथ हो सकता है ऐसा हो रहा हो तो guys, ये वीडियो को आप end तक जरूर देखें और अगर आपको ये पसंद आए, तो make sure you share it ओके guys, तो देखिए पहली चीज मैं आपको बता रहता हूँ, देखो आपके पास दो attempt तो भी है, जेमेस January भी है और जेमेस April भी है ये बताओ तो डरने वाली बात तो पहले ही खतम हो जाते ही जब आपके पास दो attempt है, लेकिन ये पहला attempt आपको waste नहीं करना है पहला attempt या नहीं जो January वाला attempt है, उसको waste नहीं करना है समर्याँ है, आप में से कई सारे students ने शायद सोच लिया होगा कि यार, slivers मेरा अभी थोड़ा सई से नहीं हो रहा मैं January की बजाए April पे focus करता हूँ, पता है ये अपना दिमाग अपने आपको बेकूफ बनाता है कैसे बेकूफ बनाता है, कि यार छोड़ अभी time मेरे पास नहीं अभी मैं करनी पा रहा हूँ, तो अपने stress को release करके आप April पे ध्यान देना शुरू करते हो अरे यार, पहले भी मैंने बताया है कि ये attempt जादा important होता है April में अच्छा score करने के बावजूद भी कई बार percentile क्या हो जाती है तो पहली चीज़ अभी April के बारे में मत सोचो यार हम क्या करते हैं, हम April का दिमाग बना के अपना timeline बना लेते हैं हाँ, इतने महीनों में मैं cover कर लूँगा उससे हम relax हो जाते हैं, अपने जिम्मेवारी जो है हमारी हमारी जिम्मेदारी है, उससे हम भाग रहे हैं तो guys, ऐसा आपको नहीं करना है यानि focus on the first attempt, जितना आप कर सको जितना slavers आप से हो सके अब कैसे करें, how to do it slavers तो भी complete नहीं हुआ है, चीज़े मैं भूले जा रहा हूँ तो guys, अगली चीज, focus on the things which you can do यानि मालो आप 70% slavers कर सकते हो 80% कर सकते हो 60% कर सकते हो, उस पर ध्यान दो ना मालो 300 number, अपना पूरा paper जो है, वो कितने marks का है? 300 marks का है? अगर आपने 200 का attempt किया 200 का अगर attempt किया, तो अब समर रहो ना, कितना हो गया? 67% around आपने attempt किया, अगर मालो आपका accuracy level बहुत अच्छा रहा, तो आपके 160-70 तक marks आ सकते हैं और 160-70 जो marks है ना, इस particular attempt के हो सकता हो next attempt के 200 के बराबर हो समर रहाँ सभी? यानि आप समर रहो, 200 का attempt कर रहे हो 200 का attempt कर रहे हो, तो आप 100 का skip कर सकते हो, इसका मतलब focus कर लो कि आप मैं कितना करने वाला हो इतना ही slaybers करने वाला हो, अगर आप focus करोगे उन चीजों पर जो आप नहीं कर पा रहे हो, तो आपका दिमाग खराबी होता रहेगा यानि focus on what you can do focus on what you can do, rather than what you can't do, जो आप नहीं कर सकते उस पर focus आपको नहीं करना है समझ गए? तो अगला point आप समझ गए हो limited slaybers पर आपको ध्यान देना है अगली चीज, overthinking अप छोड़ के काम करना शुरू कर दो you know, randomly बहुत सारे YouTube के वीडियोस देखते रहना, फिर कुछ और decision आएगा, कोई कहेगा कि 30 दिनों में 40 दिनों में चमतकारी कुछ बाबाजी कोई आपको बताएंगे कि इतने सारे marks आप ले आओ obviously यार उतना ज़ादा impractical मत सोचो, इतने सारे वीडियोस मत देखो limited वीडियोस देखो, काम की वीडियोस देखो और अगर हमारे platform पे आप पढ़ रहे हो तो उससे आप ठीक से पढ़ सकते हो बहुत help मिल सकती है आपको slaybers complete करने का बहुत ही सही तरीका है बहुत जल्दी आप हमारी app से उसको cover कर सकते हो आपने से कई student पूछते कि सब मुझे जल्दी cover करना है तो जल्दी आप app से भी कर सकते हो या किसी और platform से अगर आपको की और अच्छा लगता है तो आप उससे भी कर सकते हो समझ गया आप सभी अगली चीज भाई ये डर anxiety को दूर करने का क्या तरीका है इस डर anxiety को दूर करने का एक ही तरीका है एक ही तरीका है क्या मेहनत करना काम करना सही direction में आप आज का plan बनाओ अभी का plan बनाओ कि मुझे आज क्या बचाना है आज मुझे क्या करना है छोटी छोटी target बनाओ और उनको पूरा करो अगर वो आप कर पाओगे अगर आप वो कर पाओगे तो आपका motivational level, confidence level गाईज, increase होता जाएगा तो अभी से जही में सेपरेल के बारे में मा सोचू को कई students तो अभी से 12th class के drop करने के बारे में सोचू के नहीं या don't think that much, अभी try करो जितना आप कर सकते हो यह attempt बहुत important है नहीं तो यह attempt waste हो जाएगा और ऐसा ही scenario दोबारा से में सेपरेल में आएगा और तब stress और भी ज़ादा हो जाएगा खासकर droppers को और stress हो जाएगा तो guys, overall the conclusion is यह जो समय है, यह समय बहुत important है, यह attempt बहुत important है, don't give up never give up, जितना आप slivers कर सकते हो fix कर लो कि मेरे को इतना ही करना है जो skip करना है उसको भी fix कर लो ताकि उसी को आप इतना revise करो इतने question practice करो कि finally exam में you will be able to reproduce उस समय आपको चीजे याद रहे यह important है तो नीचे दिये comment section में simple आपको एक line लिखनी है I will do it, I will do it बस वो आप लिखो देखते हैं फिर आप आगे कितना अच्छा कर पाओगे ओकी guys बस आप अच्छा मचाओ, कोई दिक्कत नहीं है हम आपके साथ हैं हर step में ओकी guys, bye bye, take care and keep preparing well